दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम hafte ki baat में आपका स्वागत है। hafte ki baat अगर मैं करूं, हफ्ते की अगर बड़ी खबरों की मैं चर्चा करूं, तो यकीनन तालिबान को लेकर भारत के मीडिया में, भारत की सियासत में जो चल रहा है वो बहुत बड़ी खबर है। लेकिन आप, हम और हमारे सुधी दर्शक सब जानते हैं कि तालिबान पर इतना कुछ चल रहा है कि ऐसा लगता है कि भारत में कुछ है ही नहीं है। जो कुछ है सब afganistan में हो रहा है और भारत के लिए भी सबसे बड़ी चीज जो हो रही है वो सब afganistan में है। टेलीविजन सुबह से लेकर रात तक तालिबान afganistan, तालिबान afganistan करते रहते हैं। अखबारों में भी आप देखिए, बल्कि अखबार फिर भी बेहतर है, उसमें भारत की खबरें दिखाई देती हैं, दुनिया के दूसरे हिस्सों की खबरें दिखाई देती हैं। लेकिन टेलीविजन कोई खोलिए, अंग्रेजी हो हिंदी हो, ऐसा लगता है कि अमेरिका, रूस, चीन, जापान, कहीं के, यहां तक कि जो बहुत अच्छे डेमोक्रेटिक कंट्री माने जाते हैं दुनिया के, वहां भी, जहां डेमोक्रेसी का लेवल बहुत हाई माना जाता है, वहां भी तालिबान afganistan का इतना इतनी चर्चा उसकी नहीं हो रही है जितनी कि भारत में हो रही है। ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश का तो चुनाव ही तालिबान पर हो जाएगा। कौन ठिकाना कि केवल अब ये कह दिया जाए कि उत्तर प्रदेश में तो कोई इशू नहीं है, सिर्फ तालिबान का इशू है। अरे भाई, तालिबान afganistan का मसला है और हम तो सरहदी स्टेट भी नहीं है। ठीक है, हमारे लिए कंसर्न है, बहुत बड़ा कंसर्न है, लेकिन ऐसा भी क्या कि एक पूरा का पूरा चुनाव ही किसी प्रदेश का सिर्फ तालिबान के नाम पर, afganistan में के नाम पर हो जाए। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं क्योंकि इससे हमारे देश की आवाम, हमारे देश की जनता के जो असल मसले हैं, जो असल विषय हैं, वो सब गायब किए जा रहे हैं। जैसे कई बार होता था, पहले भी हमने देखा कि जब अपने देश में किसानों का मसला बहुत उभरता था, स्टूडेंट्स का, नौजवानों का, महिलाओं का इशू बहुत ज्यादा गंभीर बनकर उभरता था, तो अचानक होता था कि सरहद पर कुछ होने लगा, अचानक जो है भारत पाकिस्तान की सीमा पर कुछ होने लगा। ठीक वैसी ही स्थिति है। अब उदाहरण के तौर पे उत्तर प्रदेश के विधानसभा में सप्लीमेंट्री बजट पर बहस हो रही थी, सप्लीमेंट्री बहस, सप्लीमेंट्री बजट पर, और उस बहस में तालिबान ही चर्चा का विषय बन गया। बाकायदा मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि अपने यहां जो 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 लोग तालिबान की बात कर रहे हैं, तालिबान की बड़ाई करते हैं, तालिबान को डिफेंड करते हैं, पता नहीं कौन डिफेंड करता है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी, विधानसभा में कहने की स्थिति आ गई।
लेकिन ये लोग औरतों की, महिलाओं की सुरक्षा की यहां चर्चा कर रहे हैं। तो उनका कहने का मतलब यह था कि जो लोग महिलाओं की सुरक्षा की सदन में चर्चा कर रहे हैं या राजनीतिक गलियारों में चर्चा कर रहे हैं, ये वही लोग हैं जो तालिबान की चर्चा कर रहे हैं या तालिबान की प्रशंसा में गीत गा रहे हैं। तो अजीब अजीब तरह की चर्चाएं चल रही हैं। मैं लेकिन आज उस पर आपका ध्यान ज्यादा केंद्रित नहीं करूंगा। ये कहना मेरा बहुत जरूरी था कि किस तरह तालिबान को उत्तर प्रदेश के चुनाव में एक मसला बनाने की कोशिश हो रही है, जबकि उत्तर प्रदेश ज्वलंत समस्याओं से घिरा हुआ है। दुनिया का ऐसा एक सूबा है, मैं समझता हूं कि दुनिया के कई देश इस सूबे के बराबर नहीं है। सूबा तो छोड़ दीजिए, दुनिया के किसी भी देश में इतना विशाल सूबा कोई नहीं है, एक एक राज्य नहीं है, लेकिन आबादी के हिसाब से। लेकिन आप देखिए वहां पर किस तरह से चीजों को ट्रिविलाइज किया जा रहा है। तो ये जो एक मसला था, इसको छोड़कर हम आते हैं अब दूसरे मसले पर। इस सप्ताह की एक और बड़ी खबर है अपोजिशन की बैठक। यह बैठक congress की जो अध्यक्ष हैं, उनको कार्यकारी कह लीजिए, कार्यवाहक कह लीजिए, अंतरिम कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, लेकिन वो चीफ हैं sonia gandhi, उन्होंने बैठक बुलाई। उन्नीस पार्टियों की ये बैठक हुई, उन्नीस पार्टी, और उन्नीस पार्टियों की बैठक में जो कुछ बड़े मसले उभर कर सामने आए, ये बस आ, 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 सब लोग अपने अपने घरों में बैठ करके और वर्चुअल आ, जो मीटिंग होती है उस तरह से कर रहे थे। sonia gandhi की इस बैठक में अगर देखा जाए तो जो बड़े कुछ मुद्दे उभर कर आए, पहली बात ये थी कि लीडर चुनने पर विपक्ष को जोर नहीं देना चाहिए। अब तक हमेशा ये होता रहा है कि साहब आपका नेता कौन होगा, bjp के नेता तो मोदी जी ही होंगे, सरकार के प्रधानमंत्री चूंकि वही हैं तो वो तो बाकायदा सत्ताधारी दल की ओर से प्रधानमंत्री वो हैं, लेकिन प्रधानमंत्री पद के लिए विपक्ष का दावेदार कौन होगा पहले ही उसको घोषित कर देना चाहिए। prashant kishore वगैरह की जो स्ट्रेटजी बनती है वो चुनाव की जो बनाते हैं उसमें उनका यही रहता है कि आप पहले नाम बताइए कि आपका प्रधानमंत्री, आपका मुख्यमंत्री कौन होगा, आपका सरपंच कौन होगा, आपका कमिश्नर कौन होगा, वार्ड कमिश्नर कौन होगा, कुछ इस तरह की स्ट्रेटजी उनकी बनती है। लेकिन इस बार विपक्ष को मैं समझता हूं कि जहां से भी ये विवेक आया, जहां से भी ये समझदारी आई, ये खैर मकदम किया जाना चाहिए, इसका स्वागत किया जाना चाहिए। उनका कहना था कि हमें जनता की अगुवाई में ये चुनाव लड़ना है। दो हज़ार चौबीस की बात हो रही है, संसदीय चुनाव, और ये तय किया उन लोगों ने कि हम असल मसलों पर बात करेंगे, न कि इस पर बात करेंगे कि हमारा प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन होगा। और ये बात किसी और ने नहीं कही, ये बात sonia gandhi ने कही, mamta banerjee ने कही, sharad pawar ने भी इंडोर्स किया। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब ये हुआ कि बहुत सारे लोग जो समझ रहे थे कि congress पार्टी कहेगी कि पहले आप राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद का प्रत्याशी घोषित कर दो तभी बात आगे बनेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। बहुत सारे लोग समझते हैं कि असल मसला जो फंसेगा वो टी एम सी और प्रधानमंत्री में फंसेगा, क्योंकि ममता जी को भी बहुत सारे लोग प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, उनको भी प्रत्याशी बनाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ये इस बैठक का एक बड़ा पॉजिटिव इंडिकेशन है अगर विपक्ष के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो। और दूसरी जो बात थी वो ये थी कि अपोजिशन के नेताओं में एक व्यापक सहमति उभरी, जो sonia gandhi का प्रस्ताव था कि एक कोर ग्रुप बनना चाहिए। अब देखना यह है कि कोर ग्रुप कब अनाउंस होता है, लेकिन इसको किसी ने विरोध नहीं किया। इस बैठक की बहुत दिलचस्प बात यह थी कि कुछ ऐसे लोग आए जो आमतौर पे congress द्वारा बुलाई गई बैठकों में अतीत में नहीं आते थे, जैसे मुख्यमंत्री महाराष्ट्र उद्धव ठाकरे थे, हालांकि अब वो तो congress के एलाई हैं, लेकिन आमतौर पे वो इस तरह की बैठकों में नहीं आते रहे हैं। संजय राउत उनकी ओर से आ जाते रहे हैं या कोई और आता रहा है, लेकिन संजय राउत के साथ उद्धव ठाकरे भी बैठक में वर्चुअल लेवल पर मौजूद थे। वो अपने मुंबई स्थित अपने घर से वो उन्होंने बहुत अच्छी बातें भी की। और स्वयं मुख्यमंत्री mamta banerjee थी बंगाल की, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। इसके अलावा एक और बात उभर कर सामने आई कि आमतौर पे कई बार टी एम सी और लेफ्ट पार्टीज के बीच में विवाद चलता था, लेकिन टी एम सी और लेफ्ट में ऐसा लगता है कि एक समझदारी उभर रही है कि स्टेट लेवल पर तो उनके कॉन्ट्रडिक्शन बरकरार रहेंगे, उनके बीच आमने सामने की लड़ाई बरकरार रहेगी राजनीतिक स्तर पर, लेकिन नेशनल पॉलिटिक्स में, राष्ट्रीय राजनीति में वो मिलजुल कर काम करने को लगता है कि तैयार होते नजर आ रहे हैं। तो ये भी एक बेहतर साइन है और एक समझदारी इसमें दिखाई देती है। और दोस्तों, एक महत्वपूर्ण बात इस बैठक की थी जिसको बताना बहुत जरूरी है आपको कि समाजवादी पार्टी, जो उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी अभी है माना जाता है, और दूसरी जो महत्वपूर्ण पार्टी है सबसे बड़ी वो भी पार्टी कही जा सकती है बी एस पी, ये दोनों पार्टियां इस बैठक से नदारद रही। बी एस पी के बारे में कहा जाता है कि निमंत्रित नहीं थी, वो उसको बुलाया ही नहीं गया था, लेकिन दूसरे कुछ सूत्र कहते हैं नहीं नहीं उनको बुलाया गया था। बहरहाल जो हमारे सूत्र हैं बताते हैं कि शायद संभवतः बी एस पी को काफी समय से अपोजिशन का पार्ट नहीं समझा जा रहा है, और प्रियंका गांधी ने कई बार इस तरह की इंडिकेशन भी दिए कि बी एस पी अपोजिशन के साथ नहीं जोड़ना चाहती है। तो हो सकता है कि ये मसला सही हो कि उनको न आमंत्रित किया गया हो, लेकिन समाजवादी पार्टी का जहां तक सवाल है उनको आमंत्रित किया गया था, उनके एलाई जो आर एल डी है उनको आमंत्रित किया गया था। आर एल डी के नेता मौजूद थे लेकिन akhilesh yadav नहीं थे। akhilesh yadav के बारे में अपोजिशन के बयान में कहा गया कि वो उत्तर प्रदेश के इंटीरियर में कहीं ट्रेवल कर रहे थे, इसलिए बैठक से कनेक्ट नहीं हो पाए। अब ये जो दलील है इसका कोई मतलब नहीं है। अरे भाई, आप अगर नहीं कनेक्ट हो पाए, तो आप अपनी पार्टी के किसी बड़े नेता को आप नॉमिनेट कर देते। हमेशा ऐसा होता रहा है, रामगोपाल यादव से लेकर के और बहुत सारे पार्टी के अन्य नेता हैं वो नुमाइंदगी करते हैं बैठक में, लेकिन समाजवादी पार्टी नहीं आई। तो इसके क्या मतलब है, खासकर उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले, ये बड़ा दिलचस्प है, जबकि ये बैठक उत्तर प्रदेश चुनाव के लिए नहीं थी। तो ये एक अपोजिशन की जो यूनिटी या अपोजिशन के बीच जो कोऑर्डिनेशन की बात है दो हज़ार चौबीस के चुनाव के मद्देनजर, मैं समझता हूं कि ये बहुत महत्वपूर्ण चर्चा हुई और उसमें कुछ पॉजिटिव साइन निकले, लेकिन जो पॉजिटिव जो संकेत निकले हैं उसके अलावा कुछ चिंताजनक पहलू भी उभरते हैं, खासकर उत्तर प्रदेश की राजनीति को लेकर कि कैसे जो महत्वपूर्ण पार्टियां कुछ हैं वो अभी भी अपोजिशन के साथ उस तरह की संबद्धता केंद्रीय स्तर पर नहीं हो पा रही। हालांकि पिछली बार जो बैठक हुई थी, I think वो जो पहल की गई थी जिसमें sharad pawar वगैरह काफी महत्वपूर्ण रोल जिनका था, उसमें कपिल सिब्बल की बात कर रहा हूं, उनके जो घर पे बैठक हुई थी उस बैठक में ये लोग मौजूद थे, लेकिन यहां नहीं थे। आम आदमी पार्टी भी नहीं बुलाई गई थी, आम आदमी पार्टी जबकि वहां थी। टी डी पी और राजशेखर रेड्डी जी के पुत्र जो जगन मोहन रेड्डी की पार्टी है, Y S R Y S R Congress, आ, उनके नुमाइंदगी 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 भी इस बैठक में नहीं थी। तो ले देकर अपोजिशन की इस बैठक का ये एक, मैं आपको ये खबर आपके सामने रखना चाहता था। तीसरी जो खबर मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं वो बड़ी दिलचस्प खबर, और वो खबर इस हफ्ते की ये है, आमतौर पे इस पर कम ध्यान गया, कि nitin gadgari साहब जो भारत सरकार के वरिष्ठ मंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रह चुके हैं, नागपुर के रहने वाले हैं, उन्होंने एक बयान दिया। अब इस बयान में उन्होंने किसी तीसरे आदमी का नाम नहीं लिया, सिर्फ दो आदमी का नाम लिया। उन्होंने कहा कि भारत के लोकतंत्र में, भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में दो जो बड़े नेता हैं, सबसे आदर्श नेता हैं। कौन कौन? एक तो नाम ले लिया jawarah lal nehru का, पता नहीं कैसे, और दूसरा नाम atal bihari vajpaye का। तो चलो, atal bihari vajpaye तो आर एस एस के प्रचारक थे, आर एस एस के साथ थे और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठतम नेता थे, प्रधानमंत्री थे bjp के, वो तो ठीक है, पार्टी लाइन चलेगा वहां। लेकिन nehru जिनको आर एस एस और bjp दोनों रोज सुबह शाम कंडेम करते रहते हैं, आखिर उनको nitin gadgari साहब ने क्यों उनका नाम लिया, उनको कैसे आदर्श नेता दिया, आदर्श नेता के रूप में देख लिया, ये इसको लेकर बड़े कयास लगाए जा रहे हैं। और आदर्श नेता की श्रेणी में सिर्फ दो ही नाम, अब आज तो ये माना जाता है कि नरेंद्र मोदी जी जो मौजूदा हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, bjp तो ये कहती है कि उनके बराबर का कोई नेता आज तक आजादी के बाद पैदा ही नहीं हुआ और प्रधानमंत्री तो हरगिज कोई नहीं पैदा हुआ ऐसा। लेकिन nitin gadgari साहब अब उनमें आदर्श नहीं देखते, उनमें आदर्श नेता नहीं देखते। तो ये आर एस एस और bjp के बीच का क्या मसला है, इसको समझना बड़ा दिलचस्प है। नागपुर का मसला है, इसलिए मैं आपके ऊपर छोड़ जाता हूं कि आप स्वयं सोचिए कि क्या हो रहा है, मामला क्या है। और दोस्तों, बिल्कुल चलते चलते एक बात ये मैं करना चाहता हूं कि ये जो विपक्षी जो एकता की बात जो मैं अभी कर रहा था जिस बैठक की, उसका एक पहलू जो उभर कर सामने आया, कोर ग्रुप कहा ही जाता है, अभी बताया जा रहा है कि इसमें एक ऐसी कोऑर्डिनेशन की बात चल रही है जिसमें कोई एक अध्यक्ष नहीं होगा, जिसमें एक प्रेसिडियम टाइप होगा या को कन्वीनर्स होंगे। तो ये यूपीए से शायद थोड़ा डिफरेंट रखने की एक कोशिश है। अब देखना है कि इसको लेकर आगे क्या होता है, लेकिन निश्चित रूप से इसका मतलब यह है कि अपोजिशन अपने पीछे की गलतियों से सबक ले रहा है। अब वो कैसे सबक लेता है, क्या करेक्शन करता है, ये देखना बाकी है। बाकी अपने देश में, खासकर उत्तर भारत में, जहां से मैं बोल रहा हूं, दिल्ली से और एन सी आर के आसपास के इलाके से, आप देख रहे हैं खूब झमाझम बारिश हो रही है और रात को भी बारिश हुई, बीती रात, आज दिन भर बारिश हुई, बीच बीच में रुक रुक कर अभी फिर बारिश हो रही है। और जो हमारी जानकारी है कि उत्तर के बड़े इलाके में, काफी बड़े इलाके में देश के बारिश झमाझम हो रही है, गली गली पानी है, सड़क पर पूरा फैला हुआ पानी है, दिल्ली में तो कई जगह जाम लगा है। तो ये भी एक मानसून का ये जो मिजाज है वह भी एक बड़ी खबर के रूप में सामने है। इन शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।